पाकिस्तान को कोविड वैक्सिन मिलने पर कंगना रनौत का सामने आया रियाक्शन ट्वीट कर दी अपनी राय आखिर क्या कहना है कंगना का आईए जानते है फिल्मों में अपनी आक्टिंग से तारीफ पाने वाली आक्ट्रिस कंगनर रनौत को सोशल मीडिया पर उनके बेबा कमेंस के लिए भी जाना जाता है वहीब कंगनर रनौत ने भारत द्वारा पाकिस्तान के लिए कोरोना वाइरस वैक्सिन दिए जाने को लेकर मजयदार रियाक्शन दिया है कंगनर रनौत ने इस खबर पर रियाक्ट करते हुए लिखा है मतलब मोदी जी कह रहे है कि वो भी तो भारत का ही टूटा हुआ एक अंग है वहाँ भी जल्द ही भाजपा की सरकार होगी आतंकी मेरे नहीं मगर आवाम तो मेरी ही है हाँ हाँ सबर्दस दरसल रिपोर्ट के मतावेक मामला ये है कि जी ए वी आई वैक्सीन गट भंदन के तेहत भारत द्वारा पड़ोसी देश पाकिस्तान को 45 मिलियन कोरोना वाइरस खुराग दी जाएगी हम सभी जानते है कि दोनों देशों के बीच संभन्ध हमेशा तनाफूर्ण रहे है और इस तरह इस खबर पर कई लोग रियाक्शन दे रहे है इसलिए कंगना रनौत ने भी उसी पर अपनी प्रतिक्रिया शेर की है वेल कंगना के इस ट्वीट पर कई सोचल मीडिया यूजर्स ने भी अपना रियाक्शन दिया है फिल हाल आप हमें बताय इस वीडियो पर आपकी राए और सो दो लाए, फॉलो और सब्सक्राइब टो बोलिवट नाव और फेस्बूक, इंस्टग्राम और यूट्यूब